हेलो फ्रेंड, मैं दीपक उपाध्याय स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है टेक्निकल एनालिसिस ऑफ स्टॉक्स। तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं national aluminium share का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं national aluminium के स्टॉक में एक बार फिर से सौ रुपए का लेवल हमें देखने को मिल रहा है। क्या यहाँ पर सौ रुपए पे ब्रेकआउट होगा और यदि ब्रेकआउट होगा तो अगला टारगेट हम कहाँ तक का रख सकते हैं, इस पर हम करने वाले हैं चर्चा। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा आपके सामने यहाँ पर जो चार्ट प्रेजेंट किया गया है यह वीकली क्लासिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक वीक को रिप्रेजेंट करते हुए आपको शो कर रही है। आप देखेंगे नीचे की तरफ स्टॉक ने सिक्सटी सेवन रुपए के आसपास से ब्रेकआउट लिया था और स्टॉक में तेजी कहां तक की दिखाई दी थी, लगभग लगभग आप देखें तो पचासी रुपए तक की हमें यहां पर तेजी देखने को मिलती है। यहां से आप देखिएगा, ये देखिए अस्सी रुपए के कुछ ऊपर तक स्टॉक हमें यहाँ पर जाता हुआ दिखाई दिया। फिर से गिरावट करके स्टॉक नीचे आता है, कहाँ पर फिर से सिक्सटी सेवन रुपए के आसपास आने के बाद स्टॉक फाइनली ऊपर की तरफ जाता है लगभग लगभग हंड्रेड रुपए तक। और फिर आप देखेंगे यहाँ पर हुई गिरावट। यहाँ पर हमने देखा फिर से स्टॉक हंड्रेड रुपए के आसपास जाने के बाद गिरावट करता है और ये जो गिरावट है लगभग एट्टी फाइव रुपए के आसपास आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ से स्टॉक के अंदर अचानक से होता है ब्रेकआउट सौ रुपए पे और अच्छी खासी तेजी हमें दिखाई देती है और स्टॉक यहाँ पर लगभग लगभग एक सौ पच्चीस के ऊपर एक सौ तीस के आसपास हमें जाता हुआ दिखाई देता है। फिर से आप देखेंगे स्टॉक में हो गई गिरावट और ये गिरावट स्टॉक को सीधा नीचे लेकर के आती है एट्टी फोर रुपए तक। यहाँ से स्टॉक में फिर से हमें तेजी देखने को मिलती है और ये तेजी स्टॉक को एक सौ तीस रुपए तक लेकर के जाती है। ये देखिएगा फिर गिरावट, फिर से एक सौ तीस, तो एक सौ तीस रुपए का जो लेवल है यहाँ पर इंपॉर्टेंट अगर देखा जाए तो रेजिस्टेंस लेवल बन चुका है। फिर से यहाँ पर आपको गिरावट देखने को मिलती है और ये गिरावट एक बार फिर से चौरासी रुपए के आसपास आने के बाद फिर एक बड़ी गिरावट हमें सड़सठ पे फिर लेकर के जाती है। अब हम देखते हैं सड़सठ रुपए से लेकर के पचासी के बीच में स्टॉक यहाँ पर क्या कर रहा है, अप डाउन। ये देखिएगा इसी रेंज में स्टॉक चल रहा है। ऊपर की तरफ पचासी का जो लेवल है वो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस यहाँ पर बन चुका है, ये देखिएगा। लेकिन फाइनली चौरासी पचासी का लेवल ब्रेक हुआ और स्टॉक ने नया रेजिस्टेंस लगभग लगभग सौ रुपए के आसपास बनाया। फिर से गिरावट हुई, फिर से स्टॉक में आती है तेजी और ये तेजी स्टॉक को ऊपर लेकर के जाती है कहाँ तक, तो आप यहाँ पर देखेंगे लगभग लगभग हंड्रेड तक फिर स्टॉक गया और फिर स्टॉक गिर करके एक बार फिर से हंड्रेड की तरफ जाता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। यदि स्टॉक हंड्रेड रुपए तक जाता है, ये देखिएगा, यदि यहाँ पर हंड्रेड के लेवल को तोड़ करके ऊपर की तरफ ब्रेकआउट लेता है तो आपको इस बात का ध्यान रखना है करीब करीब एक सौ छह, एक सौ सात का लेवल यदि ब्रेक होगा उस केस में स्टॉक एक बार फिर से आपको ऊपर की तरफ अगर देखा जाए तो एक सौ तीस का टारगेट दिखा सकता है। लेकिन उसके लिए एक प्रॉपर ब्रेकआउट की जरूरत है जो कि सस्टेन करे ऊपर की तरफ। कई बार हम देख रहे हैं ब्रेकआउट तो हो रहा है लेकिन एक सौ पाँच, एक सौ छह के आसपास स्टॉक फिर नीचे की तरफ आ रहा है। तो यदि स्टॉक यहाँ पर ब्रेकआउट करता है एक सौ पाँच प्लस पे तो डेफिनेटली एक सौ तीस तक का टारगेट रहेगा। नीचे की तरफ आपको नाइन्टी फाइव रुपए का स्टॉप लॉस मेंटेन करके एंट्री करना होगी। तो फ्रेंड ये था हमारा technical view national aluminium share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। Thank you so much for watching this video.